हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं फ्री में ही घर पर आसानी से Cocopeat हम नारियल के छिलकों के द्वारा कैसे तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, जो आपको वीडियो में नारियल के छिलके दिखाई दे रहे हैं, सबके घरों में अधिकतर नारियल आते ही हैं खाने वाले। तो जो उससे छिलके उतरते हैं उनको आप फेंकिए मत। अगर आप प्लांट लवर हैं, आप पेड़ पौधे लगाते हैं तो आपके ये बहुत काम आने वाले हैं। तो देखिए, इन छिलकों को आप संभाल कर रखिए। जिस तरह की मैं इन छिलकों से Cocopeat तैयार करती हूँ वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इन छिलकों का आप क्या करना चाहिए, इनका बारीक बारीक इनके रेशे हाथ से कर लेने चाहिए। फिर इन्हें रेशे जब आप बराबर बराबर छील कर इनके बारीक बारीक रेशे कर लेंगे तो क्या होगा, इनमें से जो चूरा जो है वो अपने आप अलग होने लगता है। इसका नारियल का जो वो झड़ने लगता है, उसे आप किसी भी बर्तन में मतलब इकट्ठा करते जाइए। तो फिर आपके जो ये है, फिर जब ये काफ़ी सारे ये छिलके हो जाएंगे, फिर आप इसको हाथ से रगड़ कर भी मतलब इसका छिलके से आप चूरे को अच्छी तरह से कलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आगे आप वीडियो में देखेंगे। और साथ आप एक इस तरह भी निकाल सकते हैं और साथ ही जैसे आप ये बारीक बारीक छिलके कर छिलकों के ये आप रेशे निकाल लेते हैं तो इसको आप मिक्सी में भी, मिक्सी के जार में रखकर भी पीस सकते हैं। लेकिन हाथ से करना इसलिए सही है, मिक्सी का अगर आप करते हैं तो मिक्सी के जार का ख़राब होने का आपका डर रहता है, तो इसलिए आप अगर हाथ से करें तो ज़्यादा ही अच्छा होगा। और इससे जब भी आपको समय मिले तभी आप ये कर सकते हैं, क्योंकि प्लांट्स वगैरह में Cocopeat को मिलाने की आवश्यकता उसकी मिट्टी में पड़ती ही रहती है। तो इसी तरह ही जब भी ये छिलके आते हैं मैं इनको फेंकती नहीं हूँ और इस तरह Cocopeat तैयार कर लेती हूँ। और फिर जब भी मुझे आवश्यकता होती है पौधों की गमलों की मिट्टी में मिलाने के लिए, जिस भी गमले में मुझे ये Cocopeat को मिलाना पड़ता है तो मैं आसानी से मिला देती हूँ। तो इस तरह से मैं इनके Cocopeat को जो है छिलकों से ये बुरादा तैयार कर लेती हूँ। जो साथ में ये जो इसके रेशे बच जाते हैं उनको भी मैं फेंकती नहीं हूँ। ये क्या होता है, ये बाद में जो आप कोई भी नया गमला तैयार करें तो उसके बेस में, गमले के बेस में आपको लगाने के लिए बहुत काम आएगा। आप क्या, जब भी कोई नया गमला तैयार करें उसके बेस में सबसे पहले इन्हीं नारियल के जो ये बुरादे के छिलके जिससे आपने Cocopeat तैयार किया हुआ है, उसके बचने के बाद भी जो ये छिलके बच जाते हैं उसको आप बेस में लगा लें और उसके ऊपर आप गमले में मिट्टी मिला दें Cocopeat को मिलाकर। तो देखिए इस तरह से ये Cocopeat मेरी तैयार हो गई है, जो कि मतलब ये देखिए बिल्कुल वैसे ही काम करती है जो कि आप बाज़ार से मंगाते हो, वो भी इसी तरह से मतलब तैयार होती है। और ये घर पर आप आसानी से इस तरह से तैयार कर, कर सकते हैं। दोनों की इक्वल वैल्यू है। तो देखिए, जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ like share और।